नमस्कार दोस्तों, आज बहुत दिनों बाद हिंदी में हम ट्रेड प्लान बनाने की कोशिश कर रहे हैं। वैसे तो देखें, मैं इस बात में बहुत ज़्यादा विश्वास नहीं रखता हूँ कि पहले से बहुत ज़्यादा तैयारी की जाए, लेकिन फिर भी एक आइडिया होना चाहिए। पहली बात तो ये है कि आज की गिरावट को मैं किसी तरह की लंबी करेक्शन नहीं मानता हूँ। तो बैंक निफ्टी पे अगर आप ये मोटे तौर पे आज की रेंज मार्क कर लें और इस वक्त एस जी एक्स जो है पचास एक पॉइंट ऊपर है, तो अगर ये यहाँ के आसपास खुलता है उनतीस हज़ार के आसपास और यहाँ तक वापस नीचे आता है जो कि आज का लो है अट्ठाईस आठ सौ, तो मैं यहाँ पे खरीदारी करने के मूड में हूँ, क्योंकि बहुत से लोग बहुत आसानी से बेरिश हो जाते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से आपको डिप्स पे बाय करना चाहिए और हम जो है ये मूवमेंट खेल रहे हैं बेसिकली। साइडवेज मार्केट है, बहुत लंबी चौड़ी इसमें गिरावट नहीं है, लेकिन बैंकों में कुछ प्रॉफिट बुकिंग कल भी हो सकती है, तो उसके चलते स्टेट बैंक, आरबीएल वगैरह वहाँ पे आप जो है कुछ गिरावट देख सकते हैं। आप लोगों को जानकारी होगी कि हमने ज्वाइन बटन लगाया है, तो अभी हम उसके नतीजे भी देखने की कोशिश करेंगे ताकि उससे आपको कुछ मोटिवेशन मिले और समझ में आए कि काम कैसे होता है। उससे पहले निफ्टी देखते हैं। निफ्टी कुछ बारह आठ सौ तीस के आसपास इस वक्त एस जी एक्स दिखा रहा है। इसमें भी बारह सात सौ सत्तर जो कि आज का लो है, इसके आसपास मैं खरीदारी की कोशिश करूंगा। अगर ये बियर मार्केट होती तो मैं इस जोन में 200 है पाँच मिनट के चार्ट पे बेचने की कोशिश करता। मेरे हिसाब से अभी वो एविडेंस नहीं है कि हमें मार्केट को बेच के चलना चाहिए। ठीक है, ये तो हो गई निफ्टी की बात कि अगर हम यहाँ कहीं खुलते हैं तो हम खरीदने की कोशिश करेंगे, अगर बहुत ऊपर खुलते हैं तो हम खरीदारी की कोशिश नहीं करेंगे और मार्केट को कंसोलिडेट करने देंगे। अब ये हो गया। इसके बाद आज चलते हैं ये देखने कि हमने अपने यूट्यूब के जो ज्वाइन बटन के सब्सक्राइबर्स हैं उनको क्या राय दी। सुबह जो था हमने उनको कहा कि 19 नवंबर निफ्टी गैप डाउन करेगा, हम इस गैप डाउन को खरीदेंगे, तो आप बारह नौ सौ की कॉल खरीदें और तीस हज़ार की मंथली कॉल बैंक निफ्टी पे खरीदें। तो जैसा कि आपने देखा कि निफ्टी कुछ यहाँ पे खुला बारह आठ सौ पैंतीस, अगर आपको मान लीजिए बारह आठ सौ अस्सी पे भी मिल गया तो ठीक ठाक एक मुनाफा आपको ऊपर की साइड पे मिल गया। सिमिलरली बैंक निफ्टी में भी गैप डाउन हुआ, उस गैप डाउन को खरीदा गया तो आपको एक ऊपर की तरफ प्रॉफिट नज़र आ गया। तो इसके चलते जो है ये पहला इंडेक्स ट्रेड कामयाब गिना जाएगा। दूसरा हमने इंडसइंड बैंक दिया था, 914 का टीवी पे भी दिया था। इंडसइंड बैंक में आप ये देखेंगे कि यहाँ पे ये नीचे खुला और शुरू में ही इसने आपको यहाँ खुलने के बाद एक 50 पॉइंट की रैली ऊपर की तरफ दे दी। तो ये भी बहुत बढ़िया कामयाब ट्रेड की श्रेणी में आता है। फिर हमने बाटा दिया, बाटा जिसको कि हम एक स्विंग ट्रेड के तौर पे दे रहे थे। बाटा में स्विंग ट्रेड ऐसे बनता है कि अगर आप इसका डेली चार्ट देखें तो ये बहुत एक लंबी कंसोलिडेशन से बाहर निकल रहा है। कंसोलिडेशन भी नहीं, इसको अक्यूमुलेशन बोलेंगे। और मार्केट की गिरावट के बावजूद भी ये ऊपर गया है, ठीक है। तो फिलहाल इस तरह की कॉल्स जो हैं हमारे प्रोग्राम में आज दी गई। और अब हम कुछ लोगों का मुनाफा देखते हैं कि उनको किस तरह के स्क्रीनशॉट्स उन्होंने भेजे हैं, ठीक है। तो ये स्क्रीनशॉट आया है चार हज़ार सात सौ रुपये का, हमारे जॉइन बटन के क्लाइंट हैं। ये भी एक और प्रॉफिटेबल ट्रेड है। यहाँ पे उनतीस हज़ार का मुनाफा है।
ठीक है, यहाँ पे सात हज़ार नौ सौ इकहत्तर रुपये का मुनाफा है, यहाँ पे टोटल अट्ठाईस सौ का है। देखिए छोटे गेन भी हैं तो भी उससे कॉन्फिडेंस बनता है। बाज़ारों में अगर आप में कॉन्फिडेंस है तो आपका काम आसान हो जाता है। एक ही हिसाब है, इनका बयालीस हज़ार का मुनाफा है और फाइनली ये मेरा मुनाफा है दो लाख सैंतीस हज़ार। तो इस तरह का अगर आपको प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग करनी है तो डेफिनेटली हमारा ज्वाइन बटन यूज़ करें। कोई भी आपको सवाल हो तो आप जो है व्हाट्सएप करें nine eight seven one zero double six double three seven या आप जो है ईमेल करें Ashwani underscore Gujral A S H W A N I G U J R A L at Yahoo dot com. अगर आप सीखने में इंटरेस्टेड हैं तो रिकॉर्डेड वेबिनार है, बहुत नॉमिनल प्राइस पे दो हज़ार तीन सौ अड़तालीस रुपये में। उसके लिए भी इन्हीं नंबर्स पे व्हाट्सएप या कॉल करें। तो फ़िलहाल के लिए इतना ही। मोटी बात मैं ये करना चाहता हूँ कि मैं अभी भी खरीदार हूँ, अगर मेरे को आज के लो पे बाजार वापस मिलता है। ये व्यू मैं इसको कंटिन्यू करूँगा जब तक बाजार बारह छः सौ नहीं तोड़ता। तो बारह छः सौ तक मैं बायर हूँ और डिफरेंट लेवल्स पे बायर हूँ। प्राइस एक्शन देखना बहुत ज़रूरी है, तो इन बातों का ध्यान रखें और सीखते रहें, क्योंकि अब ये बाज़ार वन वे वाला नहीं लगता, तो कंसोलिडेशन में कई बार प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो कोशिश यही करें कि आप इम्पोर्टेंट सपोर्ट जोन्स पे बाय करें। सपोर्ट जोन देखने का एक आसान तरीका है पिवट्स। इस तरह की स्प्रेडशीट हमारे प्रोग्राम में दी जाती है। तो कल का एस वन है बारह छः सौ इक्यानवे और बैंक निफ्टी पे अट्ठाईस छः सौ बारह पे है। तो ये हमें देखना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा सा शायद फ़र्क है आज के लो में और एस वन में। तो मैं फ़िलहाल जो है आज का लो प्रेफर करूँगा और कोशिश यही होगी कि प्राइस एक्शन के हिसाब से काम करने में फ़ायदा है, एक वन ट्रैक माइंड लेके चलने में फ़ायदा नहीं है। अगर डाउ जोन्स में आज उतनी गिरावट नहीं आती जितना लोग सोच रहे हैं, तो यहाँ भी नीचे के स्तरों से शॉर्ट कवरिंग आ जाएगी। एस एन पी फाइव हंड्रेड अगर हम देखें, ये मामूली गिरावट है और यहाँ भी इस तरह का जो ये जोन है।
इसको आप एक्सटेंड करें तो मेरे हिसाब से ये 3520 टाइप का जोन जो है, ये एस एन पी 500 में होल्ड होना चाहिए। तो सारे बाजार ही इस तरह की एक करेक्टिव मोड में है, तो कहीं भी बहुत लंबा चौड़ा शॉर्ट करने का फ़ायदा शायद नहीं होगा। एस जी एक्स निफ्टी हम देखें तो ये जो है फ़िलहाल बारह आठ सौ चौबीस पे है, तो यहाँ भी ऐसा नहीं लगता कि बहुत कोई प्रलय होने वाली है। तो ये साइडवेज जो है चल रहा है पिछले दो तीन घंटों से। तो अगर ये इसी तरह साइडवेज रहता है तो इसमें अपसाइड का पोटेंशियल बनना शुरू हो जाएगा। फ़िलहाल के लिए इतना ही। टेक केयर, ट्रेड वेल और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर कंसल्ट करें।